Hello friends, welcome to YouTube channel Agri with Avant. Today further continue our extension series. Today we discuss about the extension educational process. So let's start the video. Education aiming at improvement in knowledge means education का मेन एम क्या होता है कि हम नॉलेज के अंदर, हमारे ज्ञान के अंदर सुधार करें, इंप्रूवमेंट करें, हमारे एटीट्यूड के अंदर बदलाव लाएं, हमारी स्किल्स के अंदर बदलाव लाएं, और वो सब जब एक साइक्लिक मैनर में होता है उसी को हम EXTENSION EDUCATION PROCESS बोलते हैं। मीन्स हमारा नॉलेज, हमारा एटीट्यूड, हमारी स्किल्स, ये सब इम्प्रूव हो रही हैं कि एक साइक्लिक मैनर में, एक साइकिल की फॉर्मेट में, वही हमारा क्या होता है EXTENSION EDUCATIONAL PROCESS। ये कंसेप्ट किसने दिया था? ये कंसेप्ट दिया था डॉक्टर जे पॉल लिगन्स ने दिया था ये कंसेप्ट EXTENSION EDUCATIONAL PROCESS का। अब इसको देखो, हमारा प्रोसेस कंसेप्ट क्या होता है इसका। स्टार्टिंग हमारी होती है फर्स्ट से सिचुएशन एंड प्रॉब्लम्स। ये एक साइकिल है। हम सबसे पहले सिचुएशन और प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करेंगे। उसके बाद हमारा आता है ऑब्जेक्टिव सॉल्यूशंस। मीन्स हम ऑब्जेक्टिव्स बनाएंगे कि हम इनका सॉल्यूशन करेंगे। सेकंड पॉइंट ये आ गया। थर्ड क्या होता है हमारा teaching plan of work. Means हम एक टीचिंग प्लान बनाएंगे कि हम इस तरह लोगों को टीच करेंगे ताकि उनकी नॉलेज के अंदर, उनके एटीट्यूड के अंदर, उनकी स्किल्स के अंदर इंप्रूवमेंट हो उसके। ये हमारा थर्ड पॉइंट है। फोर्थ हमारा क्या होता है इवेल्युएशन। जो हमने किया है उसको हम इवेल्युएट करेंगे वो पूरी प्रोसेस होने के बाद में। फिर आता है हमारा रिकंसिडरेशन। रिकंसिडरेशन क्या होता है पुनर्विचार। हम इवेल्युएशन के बाद हमारा पूरे के पूरे फुल प्रोसेस को फिर से पुनर्विचार करेंगे उसका। ये हमारा सारे के सारे इसके एक साइकिल की मैनर में है। अगर आपके एग्जाम में आता है क्वेश्चन EXTENSION EDUCATIONAL PROCESS का, तो ये आप ये एक पेंटागन के फॉर्मेट में इस तरह बना देना ना, क्योंकि उससे एक हमारा अच्छा इंप्रेशन पड़ता है एग्जाम के अंदर भी। फर्स्ट फेज हमारा कौन सा था? Analysis of the situation. <clears throat> हम हर फेज को अब एक सीक्वेंस के फॉर्मेट में देखेंगे। सबसे पहला हमारा क्या है एनालिसिस ऑफ द सिचुएशन। उसके अंदर क्या है, हम फैक्ट्स को कलेक्ट करते हैं और उस सिचुएशन को एनालाइज करते हैं। जो भी हमारा आसपास एरिया है जिसके ऊपर हमें काम करना है, जिस एरिया में, जिस विलेज में, वहाँ पर हम सबसे पहले जितने भी फैक्ट्स हैं उस गांव से रिलेटेड, उस एरिया से रिलेटेड, वो हम सब के सब इकट्ठे करेंगे। हम लोगों के बारे में फैक्ट इकट्ठा करेंगे, उनके एंटरप्राइजेस के बारे में फैक्ट इकट्ठा करेंगे, वहाँ का सामाजिक ढांचा क्या है, वहाँ के कल्चर क्या है, आर्थिक स्थिति कैसी है लोगों की, फिजिकल और टेक्नोलॉजिकल इन्वायरमेंट कैसा है उन लोगों का, वो कैसे फिजिकली इंटरेक्ट करते हैं, उनकी लैंग्वेज क्या है, ये सब हम स्टडी करेंगे। Social, cultural, economic, physical, technological environment जिसके अंदर वो काम करते हैं। फिर हम किसके बारे में और किसके बारे में डाटा इकट्ठा करेंगे, उनकी एजुकेशन लेवल क्या है, लिटरेसी रेट क्या है वहाँ पे, फीमेल लिटरेसी रेट कितना है, मेल कितना है, हैबिट्स क्या क्या है उनकी, टाइप्स ऑफ सॉइल कैसी है उनकी, उनके कस्टम्स क्या हैं, उनके रीति रिवाज क्या हैं, उनके जो फार्म्स हैं, जो खेत हैं, उनका साइज़ कितना है एटसेट्रा जो भी हो सकते हैं। जैसे अगर आप वेस्ट बंगाल में काम कर रहे हैं कोई भी एक्सटेंशन वर्कर, तो वहाँ की लैंड होल्डिंग्स बहुत छोटी हैं in comparison to in comparison to Rajasthan, तो वहाँ के लिए अलग पॉलिसीज़ बनेंगी और वहाँ के लिए अलग बनेंगी, ठीक है। टाइप्स ऑफ सॉइल भी वेरी करता है। पंजाब के अंदर मान लिया बहुत ज़्यादा एलुवियल सॉइल्स हैं, यूपी के अंदर एलुवियल सॉइल हैं, लेकिन राजस्थान के अंदर वो सैंडी सॉइल्स हैं, ठीक है। लेकिन हम इन जो डाटा हम कलेक्ट कर रहे हैं वो कैसे कलेक्ट करेंगे, अलग अलग मेथड होते हैं इनके। सबसे पहला है सर्वे, हम उस पूरे रीजन का सर्वे करेंगे। वहाँ फिर हमारा क्या अलग और क्या मेथड हो सकता है, रिपोर्ट विद पीपल, मीन्स हम लोगों से मेल जोल बढ़ाएँगे, वहाँ के इलाके के बारे में कुछ नई बातों को जानने की कोशिश करेंगे। ये हमारा इस फेज के अंदर काम होता है। सारा का सारा डाटा, सारी की सारी सिचुएशन को हमने कलेक्ट कर लिया उसको एक कंपाइल फॉर्मेट में। जैसे हमने क्या किया, आफ्टर सर्वे, हमने सर्वे के बाद ये पता लगाया, हमें ये प्रॉब्लम पता चली कि वहाँ के जो लोग हैं, उनकी फैमिली है, उनकी आय बहुत कम है क्रॉप प्रोडक्शन से, खेती के कारण उनकी आय बहुत कम है। हमें ये, हमने सबसे पहले ये एनालाइज कर लिया। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है second phase is deciding upon objectives. इस फेज के अंदर हम ऑब्जेक्टिव्स, हमें क्या कार्य करना है उन ऑब्जेक्टिव्स को सिलेक्ट कर लेंगे, किन मुद्दों के ऊपर कार्य करना है। इसके अंदर हम क्या करेंगे, एक लिमिटेड नंबर ऑफ ऑब्जेक्टिव को सबसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे। किसकी हेल्प से, लोकल पीपल को इन्वॉल्व करके उसके अंदर। जब तक लोकल पीपल ही इन्वॉल्व नहीं होंगे तो क्या हमारा कोई भी ऑब्जेक्टिव, हमारा मकसद सफल हो सकता है उस रीजन में? नहीं हो सकता। तो इसीलिए हम एक लिमिटेड नंबर ऑफ ऑब्जेक्टिव रखेंगे। ऐसा नहीं है कि हम गाँव के सड़कें भी बना देंगे, बिजली भी, वो भी, वो भी, फार्म भी डेवलप कर देंगे, वाटर मैनेजमेंट भी, तो इतने ज़्यादा ऑब्जेक्टिव कभी भी एक साथ सफल नहीं होते। इसलिए हम एक लिमिटेड मात्रा में ऑब्जेक्टिव को सिलेक्ट करेंगे। इसके अंदर अब फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या आता है, ऑब्जेक्टिव्स हमारे वो स्पेसिफिक होने चाहिए, एक डायरेक्ट एक टॉपिक से डायरेक्ट लिंक होने चाहिए और क्लियरली स्टेटेड होने चाहिए। हमें डायरेक्ट मान लिया मैंने ये कह दिया कि मैं क्रॉप प्रोडक्शन को 20% इंप्रूव करूंगा, राइस प्रोडक्शन को, ये हमारा बिल्कुल एक स्पेसिफिक है और क्लियर स्टेटेड है, डायरेक्ट पॉइंट टू पॉइंट है। और इसके अंदर हम जो भी हम काम करेंगे उसके बाद जो समाज है, कम्युनिटी है, उसके अंदर सेटिस्फेक्शन आना चाहिए, उसके अंदर सहानुभूति होनी चाहिए उस एक्सटेंशन वर्क के प्रति भी कि इसने हमारे लिए काम किया और हमें सेटिस्फेक्शन दिया, जब भी वो हमारा प्रोग्राम सफल होगा, वो प्रोसेस सफल होगी। जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं उसके कारण बिहेवियर चेंजेस आना चाहिए पीपल के अंदर। Objective should state the behavioural changes in the people, क्योंकि जब तक उनके बिहेवियर में, उनकी आर्थिक स्थिति में, उनकी सामाजिक स्तर पर ऊंचा नहीं होगा तो कोई भी ऑब्जेक्टिव हमारा सफल नहीं होगा। तो ये हमारा इस थर्ड पॉइंट में बताया है। एग्जाम्पल इसके अंदर लिखा है, मान लिया हमने एक ऑब्जेक्टिव सेटअप कर लिया कि हम क्रॉप के जो यील्ड है, क्रॉप का जो उत्पादन है, हमको उसको 20% इम्प्रूव करेंगे एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के अंदर। मान लिया तीन साल के अंदर अंदर हमने 20% क्रॉप प्रोडक्शन को बढ़ाना है। ये हमारा point to point clearly stated और स्पेसिफिक क्या है, ऑब्जेक्टिव है। ये हमारा सारा का सारा सेकंड पॉइंट था जिसके अंदर हम ऑब्जेक्टिव को सिलेक्ट करते हैं। फिर आता हमारा थर्ड फेज। थर्ड फेज क्या होता है हमारा टीचिंग, जिसके अंदर हम जो भी हमने ऑब्जेक्टिव रखे हैं उनको टीच करना स्टार्ट कर देंगे।
इस स्टेप में क्या होता है हमारा, सबसे पहले द कंटेंट और what to be taught, means हमें कंटेंट क्या लेना है, हम किस चीज़ को पढ़ाएँगे, व्हाट टू बी टॉट, हमें सिखाना क्या है वहाँ के लोगों को। फिर सेकंड मेथड इसमें क्या है, दूसरे क्या इन्वॉल्व होगा इसके अंदर, methods and techniques of communication, means हम कम्युनिकेट किस तरीके से करेंगे, उनके क्या क्या अलग अलग तरीके होंगे, ये हमारा इस थर्ड फेज में आता है। हमारे छः से लेके नौ अलग अलग तरीके होते हैं कम्युनिकेशन के, हमें सब के सब यूज़ करने होंगे ताकि हम वहाँ की लर्निंग लर्निंग को इम्प्रूव कर सके, उसको स्टिमुलेट कर सके, तेज़ कर सके, लोगों के में प्रति हमारा इंप्रेशन हो। एक्सटेंशन वर्कर का मेन मोटिव यही होता है। एग्जाम्पल हमने दिया है, इसके अंदर हम कौन से कौन से टेक्नोलॉजीज को पढ़ाएँगे, जो हम ऊपर से एग्जाम्पल लेते आ रहे हैं। सबसे पहले तो हमने ये पता लगाया कि उनके इनकम कम है फार्मर्स की। फिर सेकंड स्टेप हमने क्या ऑब्जेक्टिव में क्या किया, हम 20% प्रोडक्शन को इम्प्रूव करेंगे। थर्ड स्टेप में हमने क्या किया, हम करेंगे किस चीज़ के ऊपर काम, हमें पढ़ाएँगे क्या, उसके अंदर हम एच वाई बी सीड्स को, हाई यील्डिंग वेराइटीज़ हैं उनको पढ़ाएँगे, बताएँगे किसानों को, डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे। एप्लीकेशन ऑफ फर्टिलाइजर, हम उर्वरकों का जो एप्लीकेशन वो खेतों के अंदर बढ़ाएँगे उनकी डोज को। प्लांट प्रोटेक्शन जैसे फंगीसाइड, इंसेक्टिसाइड, इन सब मेजर्स को हम सेलेक्ट करेंगे। ये हमारा कंटेंट होगा। हम किस तरीके से पढ़ाएँगे, मान लिया हमने डीवीडी को सिलेक्ट कर लिया, या हमने डायरेक्ट फील्ड डेमोन्स्ट्रेशन प्रदर्शनी लगा दी किसानों के लिए कि आप ऐसे ऐसे काम करो, ये हमारा थर्ड फेज में होता है टीचिंग में। फिर हमारा फोर्थ फेज आता है इवेल्युएशन ऑफ द टीचिंग. इसके अंदर हम क्या करते हैं कि जो ऑब्जेक्टिव हमने जो सेलेक्ट किए थे वो किस हद तक हम पूरा कर सके, ये हमारा इवेल्युएशन के अंदर होता है। Determining the extent to which the objectives has been reached, कहाँ तक हमारे ऑब्जेक्टिव पहुँचे, उनका मकसद कितना सफल हुआ। हम इसके अंदर इवेल्युएट करते हैं रिजल्ट ऑफ एजुकेशनल प्रोग्राम, ठीक है, मीन्स जो हमने एजुकेशन प्रोग्राम लगाया था वो कहाँ तक सफल हो पाया। It is desirable to conduct resurvey, और इस बात की बहुत ज़रूरत होती है कि उस इलाके का हम फिर से सर्वे करें, रीसर्वे करें, ताकि हमें पहले हमने एक बार तो सर्वे कर लिया, उसके अंदर हमने प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई कर लिया था, लेकिन इसके अंदर हम क्या करेंगे, हमें प्रॉब्लम्स का हमने सॉल्यूशन टीचिंग कर दिया था, लेकिन इसके अंदर हम हमारा क्या होगा, हमारी टीचिंग से कितना बेनिफिट हुआ समाज को। फिर हमारा क्या पॉइंट इसके अंदर, evidence of changed behaviour should be collected. हमें इस बात के सबूत जुटाने होंगे कि हमारी वजह से इस इलाके के लोगों के बिहेवियर में, इनकी इकोनॉमिक कंडीशन में, इनकी सोशल कंडीशन में इम्प्रूवमेंट हुआ है, ये हमें इकट्ठा करना होगा। विद डेफिशिएंसीज, इसके अंदर हम डेफिशिएंसीज का भी खास ध्यान रखेंगे कि कहाँ कहाँ हमारी कमियाँ रही इवेल्युएशन के अंदर। जो हमारी इवेल्युएशन की प्रोसेस ये सिंपल भी हो सकती है और इनफॉर्मल भी हो सकती है। हम डायरेक्ट लोगों से डायरेक्ट पूछ ले सिंपली वे में कि आपको इससे कितना बेनिफिट हुआ, वो एक सिंपल फॉर्मेट में हो गए। और अगर हम इसको फॉर्मल वे में और बहुत ही कॉम्प्लेक्स वे में भी इकट्ठा कर सकते हैं, वो उस एक्सटेंशन वर्कर की इच्छा के ऊपर डिपेंड करता है। ये हमारा इसके इवेल्युएशन हम दो तरीकों से कर सकते हैं, सिंपल या कॉम्प्लेक्स वे में। फिर आता हमारा इसका एग्जाम्पल। मान लिया हमने ऑब्जेक्टिव 20% का रखा था प्रोडक्शन इंक्रीज करने का, और हमने उसको टीच भी कर दिया था बाद में हाई यील्डिंग वैरायटी जो जो हमने टीच कराया था। उसके बाद हमारे हमें ये पता चला कि जो हमने टारगेट रखा था उसमें टेन परसेंट की कमी रह गई, मीन्स हम सिर्फ दस प्रतिशत ही उस प्रोडक्शन को बढ़ा पाए। ये हमें इवेल्युएशन के बाद पता, पता चला। और हमें ये भी पता चला कि वाटर मैनेजमेंट लोग अच्छे से नहीं कर पाए, इसी के कारण वो हमारा पूरा ऑब्जेक्टिव सफल नहीं हो पाया। हमने ये डेफिशिएंसी भी पता लगा ली और कहाँ कहाँ हमारी सारी की सारी कमियाँ रही उसको दोबारा से इवेलुएट कर लिया। फिर हमारा आता है रिकंसिडरेशन। रिकंसिडरेशन क्या होता है? हमारा पुनर्विचार। ये लास्ट स्टेप है EXTENSION EDUCATIONAL PROCESS में। इस स्टेप में हम हमें क्या करते हैं, review of previous efforts, means जो हमने प्रीवियस एफर्ट्स, जो हमने एफर्ट लगाए थे, हमें क्या-क्या रिजल्ट निकले हैं, उन सबको फिर से रिव्यू करते हैं। और जो नई सिचुएशन के कारण जो जो कंडीशन क्रिएट हुई है उन सबको हम रिव्यू करते चलते हैं, उनके ऊपर पुनर्विचार करते चलते हैं, ठीक है। और अगर नई सिचुएशन से हमें ये पता चलता है कि हमें दोबारा से फर्दर वर्क करने की ज़रूरत है या फिर हमें कहाँ कहाँ पर हमारी डेफिशिएंसी रही उनको फिल करना, हमें उनको फिल भी तो करना पड़ेगा ना, तो उन सबको लिए हमें उस प्रोसेस को कई बार दोबारा भी स्टार्ट करना पड़ जाता है। स्टार्टिंग पॉइंट से, इनिशियल पॉइंट से फिर से हम उसको स्टार्ट करते हैं, या फिर हम उसको जहाँ पर डेफिशिएंसी रह गई थी उस डेफिशिएंसी को क्लियर अप कर देंगे। इसमें हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं वो या नए भी हो सकते हैं या फिर मॉडिफाई हो सकते हैं। उसके अंदर हमारा मॉडिफाई कर लिया, मान लिया हमने उसके अंदर हम वाटर शेड मैनेजमेंट को हमने इंक्लूड कर दिया, वो हमारा मॉडिफाइड ऑब्जेक्टिव हो गया। या फिर हम कंप्लीट नया ऑब्जेक्टिव भी रख सकते हैं, नया मकसद के साथ हम आ सकते हैं। ये प्रोसेस हमें हमेशा कंटिन्यूअस वे में चलता रहता है, जब तक रिकंसिडरेशन नहीं होगा तो वो हमारा ऑब्जेक्टिव कभी भी सफल नहीं हो पाएँगे। एग्जाम्पल हमें दिया है, इसके अंदर हम रिकंसिडरेशन स्टेप के अंदर हमने फार्मर्स को दोबारा से ट्रेन किया किसके ऊपर, वाटर मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस के ऊपर, क्योंकि यही मेन कारण था लेस प्रोडक्शन का। दस परसेंट जो गैप रह गया था ना हमारा, हमने बीस परसेंट का रखा था, हम दस परसेंट को अचीव कर पाए थे। उस दस परसेंट को फिल करने के लिए हमने किसानों को वाटर मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस के बारे में बताया। ये हमारा कंप्लीट रिकंसिडरेशन के बारे में था। इसके अंदर हम जो प्रीवियस एफर्ट्स किए हैं, रिजल्ट निकाले हैं, हमको रिव्यू करते हैं। ये हमारे सारे के सारे EXTENSION EDUCATION PROCESS के थे। ये हमारा इस वीडियो का एंड है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। और जहाँ पे भी आपको वीडियो में प्रॉब्लम्स हुई या आपके कुछ अपने सजेशंस हैं तो वो कमेंट सेक्शन में अपने सजेशन दे के जाना। Thank you friends.